किसी भी वक्त हो सकती है Arvind Kejriwal की गिरफ्तारी। शराब घोटाले के बाद दिल्ली जल बोर्ड घोटाले में सीधे सीधे कनेक्टेड हैं Arvind Kejriwal और अब बहुत ज्यादा समय सलाखों के बाहर Arvind Kejriwal के लिए बचा रह नहीं गया है। बार बार आम आदमी पार्टी ये जो पूछती है कि Arvind Kejriwal को ईडी का समन किस आधार पर भेजा गया है, किस आधार पर उन्हें पूछताछ के लिए बुलाया गया है, मुख्य अभियुक्त के तौर पर उन्हें बुलाया जा रहा है, मुख्यमंत्री के तौर पर दिल्ली के बुलाया जा रहा है, आम आदमी पार्टी के संयोजक के तौर पर बुलाया जा रहा है, प्रत्यक्षदर्शी के तौर पर बुलाया जा रहा है। इन सभी बातों का जवाब एक साथ इस वीडियो में मैं आपको देने वाली हूं, लेकिन इस बात को नोट करके आप रख लीजिए कि Arvind Kejriwal की गिरफ्तारी अब किसी भी वक्त हो सकती है। शराब घोटाला मामले में तो पूरे सबूत सीबीआई और ईडी के पास हैं ही, लेकिन दिल्ली जल बोर्ड घोटाले में सीधा सीधा कनेक्शन Arvind Kejriwal का सामने आ चुका है, ऑन रिकॉर्ड सामने आ चुका है। तफसील से आपको बताऊंगी Arvind Kejriwal कैसे दिल्ली जल बोर्ड मामले में सीधे आरोपी बनाए गए हैं और कैसे उनकी गिरफ्तारी हो सकती है और इन सब के मायने क्या हैं। लेकिन उसके पहले News18 इंडिया के YouTube चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे पहले सब्सक्राइब कीजिए। दिल्ली जल बोर्ड घोटाला 2018 का ये मामला है और 2018 में दिल्ली जल बोर्ड के अध्यक्ष थे Arvind Kejriwal, चेयरमैन थे वो। तो मतलब जिस वक्त का ये घोटाला है, जब गड़बड़ी की गई, पैसों की हेराफेरी की गई, रिश्वत ली गई, उस वक्त दिल्ली जल बोर्ड के चेयरमैन Arvind Kejriwal ही थे। अब रिश्वत में जो पैसा लिया गया उसका इस्तेमाल ये कहा जा रहा है कि आम आदमी पार्टी के लिए किया गया और आम आदमी पार्टी के संयोजक कौन है? Arvind Kejriwal. तो सीधे सीधे Arvind Kejriwal इस मामले से जुड़े हुए हैं। सवाल जवाब की एक लंबी फहरिस्त है, सवालों की लंबी फहरिस्त ईडी के पास, जिससे पूछताछ के लिए समन भेजा गया है Arvind Kejriwal को। अब आप समझिए कि दिल्ली जल बोर्ड घोटाला क्या है। 2017 में दिल्ली जल बोर्ड ने टेंडर निकाला था, कुछ काम के लिए टेंडर निकाला गया था, चार कंपनियों ने अप्लाई किया था और एक कंपनी को ये टेंडर दे दिया गया, ठेका उन्हें दे दिया गया, कॉन्ट्रैक्ट उन्हें दे दिया गया। लेकिन ये कहा जा रहा है कि वो जो एक कंपनी को टेंडर दिया गया वो इसके लिए एलिजिबल ही नहीं थी। अब जो कंपनी का नाम है वो भी यहां पर मैं आपको बता देती हूं। कंपनी का नाम है एनकेजी इंफ्रास्ट्रक्चर लिमिटेड। 38 करोड़ का इसे ठेका दिया गया और ये जो ठेका मिला था ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फ्लो मीटर के इंस्टॉलेशन, सप्लाई और उसकी टेस्टिंग का ठेका दिया गया था। अब दो बात है, पहले तो 38 करोड़ का ठेका दिया गया, कहा यह जा रहा है कि कंपनी इसके लिए एलिजिबल ही नहीं थी। दूसरी बात, 38 करोड़ रुपए जो दिए गए ठेका ये बहुत ज्यादा था जिस काम के लिए दिया गया था कॉन्ट्रैक्ट। कहा जा रहा है काम तो उससे बहुत कम का ही था, लेकिन ये बढ़ाकर जो ठेका दिया गया वो इसलिए कि बढ़ी हुई धनराशि को रिश्वत के तौर पर लिया जा सके, और हुआ भी कुछ वैसा ही। अब आप समझिए, 2018 में टेंडर निकाला गया, एनबीसी एनकेजी कंपनी को ये टेंडर दिया गया। वो कंपनी इस काम को करने के लिए एलिजिबल नहीं थी। बाकायदा इस बात को दिल्ली जल बोर्ड के अधिकारियों ने कागजों पर लिखा है, ऑन पेपर ये चीजें हैं, और मना किया गया कि ये टेंडर इस कंपनी को नहीं दिया जाना चाहिए। फिर एक पूरा खेल रचा गया ताकि इस कंपनी को टेंडर दिया जा सके। अधिकारियों की इसमें मिली भगत थी और 38 करोड़ का टेंडर दे दिया गया। अब इस कंपनी ने जो खर्च किया, जिस काम के लिए उसको कॉन्ट्रैक्ट मिला था, मात्र 17 करोड़, बचे कितने? 21 करोड़। अब इन 21 करोड़ रुपए के फर्जी कागज तैयार किए गए और उन्हें लगाया गया। खर्च किया नहीं गया था काम के लिए पैसा, लेकिन फर्जी कागज लगाकर, रिसीट बनाकर उस पैसे को ले लिया गया। अब ये जो 21 करोड़ रुपए ज्यादा लिया गया था कंपनी की तरफ से, उसे दूसरे जरिए से आम आदमी पार्टी को दिया गया। और इस बाबत पूरी डिटेल कि कैसे कंपनी को ठेका नहीं दिया जाना चाहिए, उसे रोक दिया जाना चाहिए, कैसे कंपनी एलिजिबल नहीं है, कैसे उसे एलिजिबल दर्शाया गया, ये सारी चीजें ऑन पेपर मौजूद हैं। अब ये कहा जा रहा है कि जो रिश्वत दी गई, मतलब वो जो 21 करोड़ रुपए बचे, उसी में से पैसा रिश्वत के तौर पर दिया गया और उसका इस्तेमाल हुआ आम आदमी पार्टी के लिए। तो आम आदमी पार्टी के जो संयोजक हैं वो हैं Arvind Kejriwal. तो जब आप दिल्ली जल बोर्ड के अध्यक्ष भी हैं, आप ही के सिग्नेचर से ठेका दिया गया होगा, और फिर जो रिश्वत ली गई वो भी आप ही की पार्टी के लिए ली, ली गई जिसके आप संयोजक हैं। तो ये तो आप समझ गए होंगे कि क्यों ईडी की तरफ से समन्स जारी किया गया Arvind Kejriwal को। तो ये सीधा सीधा मनी लॉन्ड्रिंग का केस यहाँ पे ईडी की तरफ से Arvind Kejriwal के ऊपर बनाया गया है। इसके अलावा जगदीश कुमार अरोड़ा जो कि मुख्य आरोपी हैं, ये उस वक्त चीफ इंजीनियर थे दिल्ली जल बोर्ड में, उनकी गिरफ्तारी हो चुकी है। अनिल अग्रवाल ये ईडी के शिकंजे में, ये एनकेजी इंफ्रा एक दूसरी कंपनी है जो इस कंपनी को मदद कर रही थी, उसको देखने वाले हैं, तो ये भी ईडी के शिकंजे में इस वक्त हैं। अब यही जो पूरा घटनाक्रम घटा है कि कैसे एक अयोग्य कंपनी को दिया गया पहले तो ठेका और फिर उसके बाद ज्यादा रुपए का ठेका दिया गया, बचे हुए रुपए को रिश्वत के तौर पर लिया गया और उसको आम आदमी पार्टी के लिए लगाया गया। ये सारे सवाल पूछने Arvind Kejriwal से ईडी को कि भाई आपको पता था मना किया गया है इस कंपनी को ठेका मत दो, बावजूद उसके दिया गया, कौन कौन इसमें संलिप्त है, पैसों का इस्तेमाल किस ढंग से हुआ, कैसे पहुंचाया गया और कहां इस्तेमाल हुआ, ये सारी बातें अब तफ्तीश के अंदर आती हैं और Arvind Kejriwal को इन्हीं बातों का अब जवाब देना है। आम आदमी पार्टी खुद ये कह रही है, आतिशी की तरफ से जब प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई तो उनकी तरफ से इस शब्द का इस्तेमाल किया गया बैकअप प्लान, कि बीजेपी Arvind Kejriwal की गिरफ्तारी के लिए ब्लैक बैकअप प्लान के तौर पर यह दिल्ली जल बोर्ड घोटाले को लेकर सामने आई है। तो आतिशी भी ये समझ रही है, आम आदमी पार्टी भी ये समझ रही है कि ये जो घोटाला है अब इसमें Arvind Kejriwal का बचना बड़ा मुश्किल है। अब बस उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है। देखना यही है कि Arvind Kejriwal की गिरफ्तारी होती कब है। अगले समन्स में कल 21 तारीख को उन्हें पेश होना है, ईडी की तरफ से बुलाया गया है, क्या वो पेश होते हैं या उनकी होती है गिरफ्तारी। अब Arvind Kejriwal की इसी गिरफ्तारी के ऊपर आप क्या सोचते हैं?
और किन किन जगहों पर उनकी संलिप्तता हो सकती है? आम आदमी पार्टी बीजेपी के ऊपर जो आरोप लगा रही है कि झूठे केस में फंसाया जा रहा है Arvind Kejriwal को, क्या आप उससे सहमत हैं? कमेंट सेक्शन में बताइए।